What's up guys, welcome back once again. So दोस्तों, आज की मूवी जो हम एक्सप्लेन करने वाले हैं उसका नाम है क्रीप, जो कि 2004 में रिलीज़ हुई थी। जी हाँ, काफ़ी पुरानी फिल्म है लेकिन काफ़ी मज़ेदार फिल्म है। चलिए मूवी की शुरुआत करते हैं। मूवी शुरू होती है और हम एक टनल में दो आदमियों को देखते हैं जो कि इंजीनियर होते हैं। इसमें से एक आदमी सीनियर होता है और दूसरा वाला जूनियर होता है। ये दोनों लोग टनल को साफ़ कर ही रहे होते हैं कि तभी इन्हें किसी अजीब चीज़ की आवाज़ सुनाई देती है, जिसके बाद ये दोनों चेक करने के लिए वहाँ पर जाते हैं और इन लोगों को वहाँ पर एक टनल मिलता है। जी हाँ, एक और टनल, एक सीक्रेट टनल बोल सकते हैं। और यहाँ पर जो सीनियर आदमी होता है जिसका नाम आर्थर होता है, वो बोलता है कि मैं 20 साल से यहाँ काम कर रहा था और आज मैंने पहली बार यहाँ पर एक नया टनल ढूंढा है, मैंने नया इन्वेंशन करा है। जी हाँ दोस्तों, वो उसके अंदर चला जाता है और दोस्तों वो आदमी थोड़ी देर तक बाहर नहीं आता। और जब वो बंदा अंदर जाकर चेक करता है तो वो नज़ारा देखकर बिल्कुल पूरी तरह से शॉक हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, आर्थर जो कि ज़मीन पर गिरा हुआ था और दोस्तों हम देखते हैं कि आर्थर पूरी तरह से शॉक होता है। ऐसा लग रहा था कि उसने सलमान भाई की रेस 3 देख ली हो। और इसके बाद जॉर्ज उसे पूछता है कि उसका ये हाल किसने किया, उसने ऐसा क्या देख लिया। जिसके बाद जॉर्ज जब पीछे देखता है तभी वहाँ पर कोई आदमी एक लड़की को खींच कर यहाँ से ले जाता है। वेल गाइस, इसके बाद मूवी शिफ्ट होती है और हम एक लड़की को देखते हैं, एक बहुत ही खूबसूरत लड़की को देखते हैं जिसका नाम केट होता है। और केट एक पार्टी में होती है। उस पार्टी में उसे एक आदमी भी मिलता है जो कि उसे काफ़ी परेशान कर रहा होता है, जिसका नाम जॉर्ज होता है। और केट उसकी वहाँ पर काफ़ी बेइज्जती भी करके वहाँ से निकल जाती है। जिसके बाद वो अपनी फ्रेंड को ढूंढने लगती है और ढूंढते हुए वहाँ पर मेट्रो स्टेशन पर पहुँच जाती है। केट के पास एक लेडी आती है और बोलती है कि ये टिकट जो वेंडिंग मशीन है वो ख़राब है, इस वजह से केट के पास चेंज नहीं होता है। तो वहाँ पर एक जो होमलेस लेडी होती है वो उसे कुछ एक्स्ट्रा पैसे देकर वहाँ से उसे चेंज ले लेती है और वहाँ से टिकट फाइनली वो ले लेती है और ट्रेन का इंतज़ार करने लग जाती है। हमें दिखाया जाता है कि ये लास्ट ट्रेन है। ट्रेन का इंतज़ार करते हुए सो जाती है और जब उसकी आँख खुलती है तो बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है क्योंकि पूरा स्टेशन खाली हो चुका था। यहाँ तक कि स्टेशन का जो इंचार्ज होता है वो भी यहाँ से जा चुका था। वेल, ये स्टेशन बाहर से बंद हो चुका था, इसलिए वो बाहर भी नहीं जा सकती थी। तभी उसके सामने एक मेट्रो आकर रुकती है और केट उसमें जाके बैठ जाती है। वेल गाइस, केट पूरे मेट्रो में अकेली होती है, ऐसा केट को लग रहा था, लेकिन इस मेट्रो में उसके साथ कोई और चढ़ता है। ये हमें थोड़ी देर में पता चलेगा कि वो आदमी कौन है। थोड़ी दूर चलने पर रुक जाती है और जब केट इसका पता लगाने के लिए ड्राइवर के पास जाती है तो हम देखते हैं कि ड्राइवर को किसी ने बहुत ही बुरी तरह से मार दिया है, लेकिन केट को इसके बारे में पता नहीं होता। और उसी टाइम पूरे मेट्रो की लाइट भी चली जाती है तो काफ़ी अंधेरा हो जाता है और केट ये सारी चीज़ें देख के बहुत डर जाती है। तभी केट को कोई आदमी अपने सामने दिखता है जिसके हाथ में टॉर्च होती है। केट उसे मदद मांगती है, बोलती है कि इस मेट्रो में वो फंस चुकी है। और जब वो आदमी केट के करीब आता है तो वो कोई और नहीं बल्कि जॉर्ज होता है, जिसे कि वो पार्टी में मिली थी। मतलब ये इंसान उसका पीछा करते करते यहाँ तक पहुँच गया है। और जो मेट्रो में आदमी चढ़ा था वो कोई और नहीं दोस्तों, वो जॉर्ज था। और यहाँ पर जॉर्ज बहुत ही ज़्यादा बदतमीज़ी करता है और यहाँ पर जॉर्ज केट के साथ बहुत ही बदतमीज़ी करता है, वो उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगता है। लेकिन तभी दोस्तों ट्रेन का गेट खुलता है और कोई जॉर्ज को खींच कर यहाँ से ले जाता है। ये देख कर केट बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और जब वो डोर के पास चेक करने के लिए जाती है तो उसे ज़ख्मी जॉर्ज दिखता है, बोलता है कि यहाँ से जितनी जल्दी हो सके भागो।
जिसके बाद केट मेट्रो से उतरकर भागना चालू कर देती है और दूसरे स्टेशन पर पहुंच जाती है। लेकिन दोस्तों ये जो दूसरा स्टेशन होता है ये भी पूरी तरह से लॉक होता है। वेल, रात के 12 बज चुके हैं या फिर लेट हो चुका है, इस वजह से सारा जो स्टेशन है वो बंद कर दिया गया है। जिसके बाद केट थक और हार कर वहीं बैठ जाती है और तभी वहाँ पर उसे एक डॉगी दिखता है। ये डॉगी होता है दोस्तों उसी होमलेस लेडी का जिसे कि केट ने चेंज लिया था। वो उस डॉगी का पीछा करती है और एक स्टोरेज रूम में पहुंच जाती है जहां पे वो होमलेस लेडी और उसका हस्बैंड सो रहे थे। उसके हस्बैंड का नाम जिमी होता है। तो केट इन दोनों को सारी सच्चाई बताती है, लेकिन ये लोग उसकी बातों का यकीन नहीं करते हैं। केट बताती है कि उसके साथ एक आदमी था जॉर्ज, जिसको कि किसी ने बहुत ही बुरी तरह से ज़ख्मी कर दिया है और यहाँ पर वो फंस चुकी है। इसके बाद केट उनसे बोलती है कि मैं तुम्हें 50 पाउंड्स दे रही हूँ, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकाल दो, मेरी मदद करो। और हम देखते हैं कि जिमी उसकी बातों से एग्री कर लेता है, जिसके बाद वो उसे कंट्रोल रूम में ले जाने लगता है। और इधर जो होमलेस लेडी होती है उसे किसी की आवाज़ सुनाई देती है और जब वो अपने रूम से बाहर निकलती है तो उसे बहुत सारे चूहे दिखाई देते हैं, जिसके बीच उसका डॉगी भी होता है। वो अपने डॉगी को उठाती है, लेकिन तभी दोस्तों कोई अनजान चीज़ उसके सामने आती है और वो ज़ोर से चीखती है, जिसका मतलब अब उसका भी पत्ता कट चुका है। और इस सीन के बाद हम पूरे स्टेशन का सीसीटीवी फुटेज देखते हैं, लेकिन वो अनजान चीज़ दिखाई नहीं दे रही थी कहीं। ऐसा लग रहा था कि वो इनविजिबल है। अब केट और जिमी को एक आदमी दिखता है और ये दोस्तों कोई और नहीं बल्कि जॉर्ज होता है, जो कि बहुत ही बुरी तरह से ज़ख्मी था और पटरी पर पड़ा हुआ था। जिमी उसे खींच कर ऊपर ले आता है और हम देखते हैं कि जॉर्ज को किसी चीज़ ने बहुत ही बुरी तरह से काट रखा है। वेल, केट यहाँ पर उसे पूछती है कि तुम्हें यहाँ से कौन उठा कर ले गया था, लेकिन जॉर्ज उसे कुछ नहीं बोलता। वो बोलता है कि I am sorry जो कि मैंने तुम्हारे साथ किया। इसके बाद ये लोग आपस में बात कर रहे होते हैं कि तभी यहाँ पर उस लेडी का कुत्ता आ जाता है और जिमी देखता है कि उसके ऊपर खून लगा हुआ है, तो वो समझ जाता है कि उसकी वाइफ के साथ कुछ बहुत ही गलत हुआ है। वो उस डॉगी का पीछा करने लगता है और उसे आगे चलने पर बहुत सारा खून मिलता है। ऐसा लग रहा था कि किसी की बॉडी को खींच कर यहाँ से ले जाया गया है। जिमी ये देखकर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। वो समझ जाता है कि उसकी वाइफ को किसी ने मार दिया या फिर उसके साथ बहुत ही बुरा हुआ है। और जिमी यहाँ पर अपनी वाइफ को ढूंढते हुए एक टनल में पहुंच जाता है और जिसके बाद अगले सीन में हम केट और जॉर्ज को देखते हैं। दोस्तों यहाँ पर जॉर्ज की मौत हो चुकी थी खून बहने की वजह से और केट को यहाँ पर एक इमरजेंसी फ़ोन दिखता है। वो कंट्रोल रूम में कॉल लगाती है और गार्ड को सब कुछ बताती है, लेकिन जो यहाँ का गार्ड होता है वो उसकी बातों पर यकीन नहीं करता है। जिसके बाद केट जॉर्ज को लेकर कैमरे के सामने आती है और अब गार्ड उसे देख लेता है तो उसकी बातों पे उसे यकीन हो जाता है। लेकिन दोस्तों अब बहुत ही ज़्यादा देर हो चुकी है। अगले पल ही गार्ड के पास बहुत सारे चूहे आ जाते हैं और कोई आदमी उसके पीछे से पकड़कर उसका गला बहुत ही बेरहमी से काट देता है। और जब वो गार्ड चीख रहा होता है तो केट भी समझ जाती है कि उस गार्ड की मौत हो चुकी है, उसने उसे भी मार दिया है। वेल, उसकी आवाज़ सुनकर वो यहाँ से भागना चालू कर देती है और भागकर जिमी के पास आती है। जिमी दोस्तों यहाँ पर अपने आप को मारने की कोशिश कर रहा था क्योंकि उसकी वाइफ उसे नहीं मिली थी, तो वो काफ़ी ज़्यादा उदास था। केट उसे समझाने की कोशिश करती है और फिर ये दोनों यहाँ से बाहर निकलने के लिए भागना चालू कर देते हैं और भागते हुए एक टनल में पहुँच जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों इन्हें वही ट्रेन अपनी तरफ आते हुए दिखती है जिसमें वो आदमी सभी को मार रहा होता है। ये दोनों उस ट्रेन से बचकर भागने लगते हैं, लेकिन जिमी यहाँ पर केट से बोलता है कि वह मेट्रो में वापस जा रहा है, जिस आदमी ने उसकी वाइफ को मारा है वो उसे छोड़ेगा नहीं, और अब वो मेट्रो में उसे ढूंढने चालू कर देता है। जिमी को कोई अनजान चीज़ मेट्रो के ऊपर चलती हुई सुनाई देती है, जिसके बाद वो उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन दोस्तों वो अनजान चीज़ वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती है। ये वो जिमी को पकड़ कर उठा लेती है और उसे वहीं मार देती है। और यहाँ पर केट जिमी को अपने सामने मरते हुए देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और वहाँ से भागना चालू कर देती है। भागकर वो एक टनल में पहुँच जाती है। ये वही टनल है जिसमें कि हमने मूवी की शुरुआत में देखा था। इस टनल में पूरी तरह से पानी भरा होता है और यहाँ से वो बच बचा कर स्टोर रूम में पहुँच जाती है। स्टोर रूम में दोस्तों पूरी तरह से अंधेरा होता है, इसलिए वो वहीं छुप जाती है। लेकिन जब वो अपनी टॉर्च जलाती है तो उसके सामने, और जब केट अपनी टॉर्च जलाती है तो उसके सामने एक क्रिएचर होता है। हम इस क्रिएचर को पहली बार देखते हैं। ये वही आदमी है जो कि सबको मार रहा था। ऐसा लग रहा था कि ये कोई आदमी था पहले, लेकिन किसी टनल में रहते हुए, सालों से रहते हुए इसकी बॉडी में चेंजेस आ गए हैं और ये क्रिएचर में बदल गया है। ये लोगों को मार कर उन्हें खाता था एक कैनिबल की तरह। और अब ये क्रिएचर एक आदमी को काट रहा होता है और उसे काट कर चूहों को भी खिला देता है। मतलब ये चूहों के साथ साथ अपना भी उन बॉडीज़ को खाता था। हम देखते हैं कि इस क्रिएचर ने बहुत सारे लोगों को यहाँ जालियों में पकड़ रखा है और इन जालियों में हमें जूनियर इंजीनियर भी दिखता है, जिसे कि हमने मूवी की शुरुआत में देखा था। वेल गाइज, इस आदमी का नाम भी जॉर्ज होता है। जॉर्ज यहाँ पर केट को बताता है कि ये क्रिएचर उन्हीं को केज में मारता है जो कि पहले से मर चुके हों। तो ये एक प्लान बनाते हैं यहाँ से भागने का। जब अगली बार क्रिएचर इनके पास आता है तो जॉर्ज मरने की एक्टिंग करता है, जिससे कि वो क्रिएचर उसे मारने में बिजी हो जाता है और केट पीछे से केज खोलकर बड़े चालाकी से उस क्रिएचर को घायल कर देती है। और अब दोनों यहाँ से भागना चालू कर देते हैं। लेकिन और भागते हुए इन्हें एक लेडी दिखती है जिसको क्रिएचर ने बहुत ही बुरी तरह से मार रखा था। ये लोग भागते हुए एक रूम में पहुंच जाते हैं और तभी इन्हें वहाँ वही होमलेस लेडी मिलती है, हमने मूवी की शुरुआत में देखा था, जिसे उस क्रिएचर ने स्ट्रेचेस पे लिटा रखा था। ये सोचते हैं कि वो मर चुकी है, लेकिन अभी भी वो लेडी ज़िंदा होती है। इसके बाद दोस्तों जॉर्ज एक गेट खोलता है जिसके पीछे दीवार होती है, तो वो उसे तोड़ना चालू कर देता है जिससे कि वो इसके ज़रिए यहाँ से भाग सके। वो इस दीवार को तोड़ लेता है और फाइनली वो लोग यहाँ से निकल जाते हैं। लेकिन तभी यहाँ पर क्रिएचर भी आ जाता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो क्रिएचर एक डॉक्टर निकलता है। जी हाँ, यहाँ पर क्रिएचर की हमें सच्चाई पता चलती है। ये बेसिकली पास्ट में एक डॉक्टर होता है, एक पागल डॉक्टर बोल सकते हैं, जो कि लोगों को पकड़ कर उन पर एक्सपेरिमेंट करता था। और इस डॉक्टर ने अपने ऊपर भी ऐसा एक्सपेरिमेंट किया था, इस वजह से इसकी बॉडी पूरी तरह से चेंज हो गई थी। वेल दोस्तों, इसके बाद वो क्रिएचर उस होमलेस लेडी को बहुत ही बुरी तरह से मार देता है और हम केट और जॉर्ज को भागते हुए टनल में देखते हैं, जहां पर अगले पल ही उनके पीछे वो क्रिएचर फिर से दोबारा पड़ जाता है। लेकिन यहाँ पर जो वो क्रिएचर होता है और जॉर्ज के बीच फाइट होना चालू हो जाती है और यहाँ पर हम देखते हैं कि जॉर्ज उस क्रिएचर को बहुत ही बुरी तरह से मारना चालू कर देता है और केट से बोलता है कि इसे जान से मार दो। लेकिन दोस्तों केट बहुत ही ज़्यादा डरी हुई होती है, वो उसे मार नहीं पाती और जिसका फ़ायदा उठाकर वो क्रिएचर जॉर्ज का सर एक सरिये में घुसा देता है और उसे वहीं मार देता है।
और यहाँ पर केट अपना दिमाग चलाती है, वो एक जंजीर बड़े चालाकी से उस क्रिएचर के गले में फंसा देती है और जंजीर को आती हुई ट्रेन में बांध देती है। और जैसे ही दोस्तों वो क्रिएचर केट को मारने वाला होता है, वो जंजीर खींच जाती है और उसका गला कट जाता है, जिसके बाद फाइनली वो क्रिएचर की मौत हो जाती है। और अब की जिसके बाद हम देखते हैं कि केट को वो डॉग भी मिल जाता है जिसको कि हमने मूवी की शुरुआत में देखा था, वो अभी भी ज़िंदा होता है। तो यहाँ पर दोस्तों इसके बाद केट देखती है कि सुबह हो चुकी है और सभी लोग स्टेशन पर आना चालू कर देते हैं और ये देखकर वो यहीं पर रोने लगती है। वेल, मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है और उसकी जान बच जाती है। आपको मूवी कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वेल गाइज, आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। पीस।